चौथी जनरेशन के कंप्यूटर। इस वीडियो में हम चौथी जनरेशन के कंप्यूटर के बारे में जानेंगे। चौथी जनरेशन की अवधि 1971 वर्तमान थी, जो लार्ज स्केल इंटीग्रेशन एलएसआई और very large scale integration VLSI उपयोग करते हैं। एक माइक्रोप्रोसेसर की मदद से चौथी जनरेशन के कंप्यूटर्स बनाए गए थे। हार्डवेयर प्रौद्योगिकी इस्तेमाल की गई तकनीक लार्ज स्केल इंटीग्रेशन एलएसआई और बहुत बड़े स्केल इंटीग्रेशन वीएलएसआई सर्किट है। हजारों ट्रांजिस्टर एक छोटे से सिलिकॉन चिप एलएसआई प्रौद्योगिकी के प्रयोग में एकीकृत किए जाते हैं। माइक्रोप्रोसेसर एक चिप है जिसमें लाखों ट्रांजिस्टर और अवयव रखे हैं और एलएसआई और वीएलएसआई प्रौद्योगिकी का उपयोग कर बनाया गया है। सेमीकंडक्टर मेमोरी पहले चुंबकीय कोर मेमोरी की जगह ले लेती है, परिणाम स्वरूप स्टोरेज करने में तेज हो जाता है। माध्यमिक स्टोरेज डिवाइस जैसे कि चुंबकीय डिस्क शारीरिक आकार में और क्षमता में बड़ी हो जाती है। कंप्यूटर के जुड़ने और नेटवर्किंग एक अन्य महत्वपूर्ण विकास है। कई नए ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे कि एम एस डीओएस और एम एस विंडोज़ इस समय के दौरान विकसित हुई थी। इस जनरेशन के computers graphical user interface GUI का समर्थन करते थे। जीयूआई एक उपयोगकर्ता के अनुकूल इंटरफेस है जो उपयोगकर्ता को मेनू और आइकॉन्स के माध्यम से कंप्यूटर के साथ इंटरैक्ट करने की अनुमति देता है। उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषाओं को प्रोग्राम लिखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। भौतिक उपस्थिति, वे पिछली जनरेशन के कंप्यूटर की तुलना में छोटे होते हैं। कुछ हाथ की हथेली में भी फिट हो सकते हैं। उदाहरण, इंटेल 4004 चिप पहला माइक्रोप्रोसेसर था। 1984 में एप्पल ने मैकिनटोश की शुरुआत की। नवीनतम प्रौद्योगिकी और उच्च कुशल कर्मचारी माइक्रोप्रोसेसरों के निर्माण के लिए आवश्यक है, इसलिए इसे बनाना मुश्किल है। एप्लीकेशन, वे बिलिंग और कंप्यूटिंग मशीनों की तरह वाणिज्यिक प्रयोजनों के लिए व्यापक रूप से उपलब्ध हो गए हैं। कंप्यूटर और अधिक शक्तिशाली बन गया है। नेटवर्क बनाने के लिए वे एक साथ जोड़े जा सकते हैं, जो अंत में इंटरनेट के उपयोग के विकास के लिए नेतृत्व करता है।